हेलो दोस्तों, welcome back to another video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। Welcome back to my new channel the biker Sameer. दोस्तों आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो होने वाली है होंडा की C B three fifty Highness पे, जो कि दोस्तों कस्टम वाली है, आप कह सकते हैं एसेसरीज वाली है, या फिर आप कह सकते हैं कैफे रेसर है, जो आप कहिए आपकी मर्जी है। दोस्तों देखिए ऐसा है कि इसमें और normal Highness C B three fifty में कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है और प्राइस में भी कोई फ़र्क नहीं है। आगे आपको मैं बताऊंगा कि इसमें और उसमें क्या डिफरेंस है कैफे रेसर और नॉर्मल मॉडल में। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचते रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको बता दूं, ये जो मॉडल है डिलक्स, सॉरी ये जो मॉडल आपको डिलक्स प्रो क्रोम मॉडल आपको इसमें देखने को मिल जाता है। ये कलर ऑप्शन आपको इसमें देखने को मिलेगा। जैसे आप शोरूम आते हैं और आपको ये कलर ऑप्शन चाहिए तो आप डिलक्स प्रो क्रोम मॉडल बोलेंगे। बात करें दोस्तों इसके कुछ मतलब इंपॉर्टेंट थिंग्स के बारे में, बहुत सारे लोग सोचेंगे कि भाई ये कैफ़े रेसर है, सिंगल सीटर है, तो इसमें क्या ऐसा फ़र्क है। देखिए ऐसा है भाई, आप इसे एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक। इसे कैफ़े रेसर बनाया गया है पीछे के काउल लगा के। अगर आप चाहें तो इसे नॉर्मल जो है आप खुद एडजस्ट करके इसे डुअल सीटर खुद बना सकते हैं और इसमें जो चेंजेस आप ला सकते हैं वो आप पे डिपेंड करता है, ठीक। देखिए normal Highness C B three fifty कुछ इस टाइप की दिखती है एंड कैफ़े रेसर मॉडल आपको इस टाइप का देखने को मिल रहा है। अब आप पे डिपेंड करता है आपको ऐसा चलाना है फिर ऐसा चलाना है। और I think मेरे हिसाब से कोई ज़्यादा मॉडिफिकेशन नहीं है और इसे आपने जो कस्टम किया है आप इसे खुद भी कर सकते हैं। दोस्तों बात करें इसके प्राइस के बारे में, ये एक्स शोरूम प्राइस आती है लगभग टू लाख फोर्टीन थाउजेंड, दो लाख चौदह हज़ार रुपये के आसपास की जो है आपको एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिल जाती है। अब बहुत सारे लोग इसका On Road Price पूछेंगे तो पहले आपको मैं क्लियर कर दूं, हर एक स्टेट एंड सिटी में On Road Price में डिफरेंस होता है, क्योंकि हर एक स्टेट के R T O and insurance charges में फ़र्क होता है। ये हमारे यहाँ On Road Price आ रही है लगभग two lakh sixty eight thousand, दो लाख अड़सठ हज़ार रुपये के आसपास की जो है हमारे यहाँ आपको ये On Road Price देखने को मिल रही है। बाकी आपके सिटी एंड स्टेट में इसका क्या प्राइस अगर आपको पता हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए दोस्तों आ जाते हैं इसके रिव्यू में। सबसे पहले मैं इसकी की ऑन करता हूँ। दोस्तों जैसे ही आप की ऑन करेंगे फ्रंट में आपको जो है फुली एलईडी लाइट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। You can see company ने फुली एलईडी लाइट दिया है। लाइट दोस्तों दो पार्ट में आती है, एक लो बीम और एक हाई बीम है। लाइट की इल्यूमिनेशन एंड जो विजिबिलिटी आपको बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। यहाँ पे आपको जो डीआरएल लाइट है वो भी आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है। यानी कि लाइट के मामले में भाई ये बाइक बहुत अच्छी निकल के आती है। कंपनी ने काफ़ी प्रीमियम और काफ़ी अच्छी लाइट दिया है। जो टर्न सिग्नल लैम्प आपको राउंड शेप में एलईडी देखने को मिलेंगे। टर्न सिग्नल लैम्प की जो क्वालिटी वो भी आपको यहाँ पे बहुत अच्छी देखने को मिल जाती है।
ठीक, तो ये था इसका लाइट सेटअप। फ्रंट में इसमें आपको जो सस्पेंशन मिलेंगे आपको टेलीस्कोपिक देखने को मिलेंगे। सस्पेंशन की जो क्वालिटी दोस्तों वो भी आपको यहाँ पे बहुत बेहतर देखने को मिल रही है। भाई जाहिर सी बात है होंडा है, ब्रांड क्वालिटी यानी कि आपको इसके जो बिल्ड क्वालिटी है प्लस इसके जो पार्ट्स हैं वो आपको बहुत अच्छे मिलेंगे। जो टायर साइज है फ्रंट में आपको हंड्रेड नाइन्टी, सौ नब्बे के टायर साइज फ्रंट में मिलते हैं, जो कि 19 इंच व्हील के साथ में आते हैं। इसका फ्रंट व्हील 19 इंच का, रियर व्हील 18 इंच का आता है। बात करें ब्रेकिंग के बारे में, ब्रेकिंग में दोस्तों स्पेशल फीचर में इसमें आपको dual channel anti lock braking system देखने को मिलता है, जो एबीएस है जो कि डुअल चैनल एबीएस आता है। एंड अगर बात कर ले प्लेट साइज के बारे में तो फ्रंट में इसमें आपको थ्री टेन, तीन सौ दस एम एम की प्लेट आती है। फ्रंट में आपको डुअल पिस्टन के निसिन कैलिपर्स आपको यहाँ पे मिलेंगे। अब चलते हैं दोस्तों इसके सबसे इंपॉर्टेंट थिंग्स यानी कि एक बाइक का हार्ट जिसे हम इंजन के नाम से जानते हैं। दोस्तों इंजन टाइप में इसमें आपको होंडा की तरफ से 368.36 सीसी का air cool single cylinder four stroke ऐसा इंजन आपको बाइक में मिलेगा। बात करें पावर एंड टॉर्क के बारे में, दोस्तों ये बाइक मैक्सिमम पावर में 20.8 का पीएस पावर जनरेट करती है एंड 30 के आसपास का जो न्यूटन मीटर टॉर्क है वो हमें इस बाइक में देखने को मिलेगा। यानी कि पावर एंड जो टॉर्क है दोस्तों आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल रही है और एक्चुअल में इसकी टॉर्क काफ़ी ज़्यादा है। जब आप राइड करेंगे ना तब आपको वो चीज़ फील होने वाली है। प्लस फ्यूल सिस्टम में इसमें एफआई आता है जिसे फ्यूल इंजेक्टर भी कहते हैं। प्लस कूलिंग सिस्टम में इस बाइक में आपको एयर कूलिंग जो इंजन है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। आप देख पा रहे हैं इसमें हेड है, हेड में इसमें काफ़ी सारे फिन्स बने हैं, उस फिन्स से आपको कूलिंग सिस्टम जो है ये बाइक ऑफर करती है। इसमें दोस्तों आप लोगों को 5 गियर देखने को मिलेंगे। एक काफ़ी अच्छी बात है कि इसमें आपको स्लीपर क्लच भी मिलता है। स्लीपर क्लच होने की वजह से बाइक की जो गियर शिफ्टिंग है वो आपको काफ़ी स्मूथ देखने को मिलेगी। प्लस इसकी जो बोर साइज़ है वो सेवेंटी एम एम है, स्ट्रोक साइज 90.5 एम एम के आसपास का मिलता है। ये B S six phase two भी हम जिसे कहते हैं, फिर B S six E twenty norms भी कहते हैं, उसके साथ में ये बाइक आती है। ठीक, तो ये था दोस्तों इस बाइक का डिटेल इंजन स्पेसिफिकेशन। बात कर ले इसके Mileage एंड परफॉर्मेंस के बारे में। देखिए जो Mileage है ना वो आपके राइडिंग स्किल पे भी डिपेंड करता है कि आप कैसा राइड करते हैं, क्योंकि हर किसी के राइड करने का जो तरीका होता है वो थोड़ा अलग होता है। बट फिर भी मिनिमम आपको ये 40 प्लस का ही Mileage निकाल कर देगी। जीरो टू हंड्रेड में इसको लगभग 11 से 12 सेकंड लगते हैं। इसकी जो टॉप स्पीड है वो आपको लगभग दोस्तों 140 से 145 किलोमीटर पर आवर के आसपास की जो टॉप स्पीड है वो आपको इस बाइक की मिल जाती है। अब आते हैं दोस्तों इसके रियर प्रोफाइल में। पहले मैं की ऑन करता हूँ। जैसे आप की ऑन करेंगे आपको टेल लाइट मिलेगी ऑन होते हुए, और टेल लाइट का लुक एंड डिज़ाइन आप देख पा रहे हैं काफ़ी क्लासिक लुक दिया है कंपनी ने। टेल लाइट का जो डिज़ाइन है कंपनी ने काफ़ी बेहतरीन इसका डिज़ाइन दिया हुआ है। रियर में जो टायर साइज आते हैं दोस्तों वो वन थर्टी सेवेंटी के टायर साइज आपको रियर में मिलेंगे, 18 इंच व्हील के साथ में आते हैं। रियर की जो ब्रेकिंग प्लेट है वो आपको 240 एम एम के आसपास की डिस्क प्लेट आपको रियर में मिलती है। प्लस ये बाइक का एग्जॉस्ट है, देख पा रहे हैं काफ़ी प्रीमियम एग्जॉस्ट है। इसका जो साउंड है, बेस है, वो आपको बहुत अच्छा देखने को मिलेगा। इसमें जो रियर में सस्पेंशन आते हैं दोस्तों आपको ट्विन शॉक एब्जॉर्बर मिलेंगे। रियर की जो सस्पेंशन क्वालिटी है ना वो भी आपको यहाँ पे बहुत अच्छी मिल जाती है। ये बाइक की फुटरेस्ट क्वालिटी आप देख पा रहे हैं, रियर की फुटरेस्ट, ये फ्रंट फुटरेस्ट, दोनों की जो फुटरेस्ट क्वालिटी वो भी आपको बहुत अच्छी मिलेगी।
बात कर ली दोस्तों इसके सीट के बारे में। देखिए मैंने आपको पहले बताया, देखिए पहले आपको normal C B three fifty Highness दिखाता, देखिए यहाँ पे आपको dual seat plus back rest मिलता है। और अगर इसके बारे में बात करूँ तो इसमें कंपनी ने क्या किया है, मतलब सिर्फ और सिर्फ एक काउल लगा हुआ है। आप चाहे तो ये काउल को निकाल लीजिए, वापस से आप उस सीट एंड बैक रेस्ट को निकाल लगा सकते हैं। ये आप खुद ब खुद अपने घर में ही कर सकते हैं, कोई बड़ी चीज़ नहीं है। तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आपको इसको सिंगल सीटर चलाना है या फिर डुअल सीटर चलाना है। आप सिंगल सीटर के मजे ले सकते हैं इसे लगा के, और डुअल सीटर भी आप खुद से जो है घर पे भी इसे बना सकते हैं। तो बस यही है कैफे रेसर की बाइक कंपनी ने इसे सिंगल सीटर वाला एक ऑप्शन दिया है। ये बाइक का टैंक डिजाइन है जो कि आप देख पा रहे हैं फ्लू फुल ब्लू कलर में है। और ये जो कलर है दोस्तों ध्यान रखिए, जो कलर ऑप्शन है ना ये ग्लॉसी है, ठीक। ई ट्वेंटी की बैचिंग आपको यहाँ पे मिलेगी। ये आपका फ्यूल कैप है। बात करें स्पीडोमीटर के बारे में दोस्तों, स्पीडोमीटर में इस बाइक में आपको एनालॉग भी डिजिटल मीटर आपको बाइक में देखने को मिलता है। सबसे पहले आप देख पा रहे हैं स्पीडोमीटर है जो कि आपको एनालॉग देखने को मिल रहा है, ठीक। यहाँ पे इसका टी मतलब ट्रैक्शन कंट्रोल, यहाँ पे आपको एन मतलब neutral plus engine malfunction light plus एक एबीएस की लाइट मिल जाती है। ये इसका गियर इंडिकेटर है, यहाँ पे आपको क्लॉक मिल रहा है, इसका फ्यूल इंडिकेटर है, प्लस इसमें आपको trip one, trip B, average, mileage, range, battery voltage, ये फीचर आपको यहाँ पे मिलेंगे। स्विचेस में ये पास स्विच है, speedometer controller, turn signal lamp, ये टर्न सिग्नल लैम्प, ये हॉर्न है। यहाँ पे आपको इंजन किल स्विच प्लस एक हज़ार का जो स्विच है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। प्लस मिरर आपको यहाँ पे राउंड में मिलते हैं। इसकी जो मिरर क्वालिटी दोस्तों वो भी आपको बहुत अच्छी देखने को मिलेगी, जो कि आपको क्रोम में आती है। मिरर जो है कंपनी ने यहाँ पे काफ़ी अच्छी ऑफर किए हुए हैं। तो ये तो दोस्तों brand new Honda C B three fifty Highness के new deluxe pro chrome model का डिटेल स्पेसिफिकेशन रिव्यू। अब दोस्तों आप कमेंट करके ज़रूर बताना आपको ये बाइक कैसे लगी। भाई बहुत प्रीमियम बाइक है, होंडा की बाइक है, इंजन की क्वालिटी प्लस बिल्ड क्वालिटी जो है आपको काफ़ी सुपर्ब देखने को मिल जाती है। सो आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक करिएगा, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।